नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder चैनल पर। तो दोस्तों आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक बायोडाइवर्सिटी में जो सबसे ज़्यादा सवाल आप देखोगे, बायोडाइवर्सिटी में थ्योरी कोर कंसेप्ट पर सवाल नहीं आते, उन पर मेन फोकस जाता है सवालों का। कुछ इंडिया के wildlife protection act में जो लिस्टेड स्पीशीज़ हैं उनकी क्या कंजर्वेशन स्टेटस है, वो कहाँ पाए जाते हैं, तो वो सब टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंडिया की biodiversity landscape क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। हालांकि शंकर में alpha diversity, beta diversity, gamma diversity, species richness, species evenness जो हमने करवाया वो सब दिया है, तो इसलिए मैंने भी करवाया। पर UPSC ने सवाल नहीं पूछा है उन टॉपिक्स पर अब तक, क्योंकि सिलेबस में ही UPSC क्या बोलती है कि प्रीलिम्स में Environment Ecology में आपको वही सारी चीज़ें जाननी है जो कि ऊपर ऊपर से मालूम होनी चाहिए। साफ साफ लिखा है इन डेप्थ नॉलेज वाला टॉपिक नहीं चाहिए, तो इसलिए यूजुअली नहीं पूछती है। लेकिन हर व्यक्ति को मालूम होना चाहिए हंगुल कहाँ है, है ना। हर एस्पिरेंट को, हर एस्पिरेंट को मालूम होना चाहिए हंगुल का क्या IUCN status है, या फिर घड़ियाल के साथ क्या हो रही है, गैंजेटिक रिवर डॉल्फिन के साथ क्या हो रहा है, इंडस रिवर डॉल्फिन कहाँ पाई जा रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो ये सब इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आइए आज इसी नोट पर स्टार्ट करते हैं Indian biodiversity landscape. एंड आप लोगों ने कहा है, मैंने कमेंट सेक्शन भी पढ़ा कि शंकर में जो शेड्यूल्ड wildlife protection act के जितने भी एनिमल्स दिए हैं, कुछ अस्सी चौरासी एनिमल्स हैं, एट्टी एटी फोर एनिमल्स हैं, आप लोगों ने कहा है उसे कवर भी कराने के लिए, तो हाँ उसे भी चलिए कवर कराएंगे। तो मंडे को क्लास होगी, कल संडे, कल क्लास नहीं होगी, संडे है। एंड मैं भी जंगल में जाऊंगा, आप लोगों ने कहा है फ़ोटो खींच के लाने के लिए, तो फ़ोटो खींचने जाऊंगा मैं। <laughs> तो कराएंगे, जल्दी कराएंगे। तो मंडे को जानवरों का लिस्ट प्रॉपर बना के आपके साथ कवर करेंगे। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा लंबी क्लास नहीं है, जल्दी से आज। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आज हम शेड्यूल्ड वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्ट, आज हम wildlife protection act समझेंगे। तो समझना है उसको, जितने भी शेड्यूल्स हैं जानने हैं, क्या सिग्निफिकेंस है, क्या पर्पस है। पिछले साल सवाल भी आया था इस पर, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आज उसे हम कवर करेंगे। तो दोस्तों अगर आप देखें तो Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे डेली लाइव क्लासेस मिलती हैं और साथ साथ आपको बता दूं यहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स अवेलेबल हैं। तो जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम kinjal choudhary है। एंड Unacademy में अल्टीमेट सरप्राइज 28 अप्रैल तक है, जिसमें आपको एक साल या उससे अधिक Subscription लेने पर 20 फिजिकल बुक्स UPSC CSE के मिलेंगे। साथ साथ मेगा ऑफर Subscription की भी चल रही है, जिसमें यदि आप एक साल की Subscription लेते हैं तो प्रीलिम्स 2022 तक वैलिड है, एंड दो साल की Subscription लें तो प्रीलिम्स 2023 तक वैलिड है। इसके सिवा दोस्तों प्लस एंड आइकनिक Subscription दोनों की प्राइसेस आप देख सकते हैं स्क्रीन पर अवेलेबल है, एंड दोनों में KC10 कोड से आपको 10% ऑफ भी मिलता है। इसके सिवा दोस्तों इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल Subscription के भी पैकेजेस हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। KC10 कोड का इस्तेमाल करें, उसमें भी आप Subscription ले सकते हैं। Finally optional and GS combo packages भी हैं, तो KC10 कोड से यहाँ पे भी 99,680 में दो साल की Subscription की प्राइस मिलती है। एंड आइकनिक प्लस दो वेरिएंट की Subscription है, तो इनका लाभ उठा सकते हैं। चेज your UPSC ड्रीम है, लोन भी प्रोवाइड की जा रही है जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पर, और फ्री टेस्ट सीरीज है, KC10 कोड से इनमें एनरोल आप कर सकते हैं। नए बैचेस भी 21 अप्रैल से स्टार्ट होने वाले हैं, तो यही वक्त सही है नए बैचेस में एनरोल होने का। एंड Unacademy आप अगर एनरोल करेंगे तो उनके भी पार्ट हो जाएंगे। तो Unacademy Combat हर संडे को होती है, तो इसका हिस्सा ज़रूर बने, KC10 कोड से एनरोल करें, ठीक है। तो good morning Pranjay, Hemchand, Dev, Rahul sir ये कोर्स कब कंप्लीट होगा? गुड मॉर्निंग विवेक। ये कोर्स देखिए कोशिश रहेगी अप्रैल अंत तक कंप्लीट हो जाए, कोशिश यही है कि अप्रैल एंड तक इसे कंप्लीट कर दे। बायोडाइवर्सिटी हार्डली आई गेस तीन चार टॉपिक लगेंगे, तीन चार लेक्चर लगेंगे अभी, उसके बाद बायोडाइवर्सिटी कंप्लीट हो जाएगी और एक हफ्ते में फिर क्लाइमेट चेंज हम ख़त्म कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो शुरू से शुरू करते हैं, आजकल डायलॉग चलता है। तो देखिए इंडिया एक मेगा डाइवर्स कंट्री है, तो दुनिया में सत्रह मेगा डाइवर्स कंट्री हैं, तो उनमें से इंडिया एक है। तो क्या होता है मेगा डाइवर्स कंट्री, तो ये टॉपिक हम कवर करेंगे, क्या है मेगा डाइवर्स कंट्री। तो ये टॉपिक हम करेंगे जब हम बायोडाइवर्सिटी, हॉटस्पॉट, एंडेमिज्म, ये सब कंसेप्ट समझ जाएंगे, तब हम ये भी करेंगे। अभी के लिए जानिए इंडिया एक मेगा डाइवर्स कंट्री है बस। तो इंडिया में दो रियाम हैं। क्या मतलब हुआ दो रियाम? तो दुनिया को बायोडाइवर्सिटी की समानताओं के आधार पर कुछ मेजर रीजन्स में बांटा जाता है, जहां पर क्या है, बायोडाइवर्सिटी में समानताएं हैं, प्लांट लाइफ, एनिमल लाइफ कुछ एक जैसी हैं। क्यों एक जैसी है? क्योंकि कुछ क्लाइमेट एक जैसा है और इवोल्यूशन के टाइम सर्कमस्टेंसेस एक जैसे रहे। तो जैसे बांटा गया है आप देखो तो आर्कटिक यानी नॉर्दर्न पार्ट में जितना भी है इसको कहते हैं आर्कटिक, ये पैली आर्कटिक, ये नी आर्कटिक। पैली यानी ओल्ड, नी यानी न्यू। तो जैसा मैंने बताया था न्यू वर्ल्ड है, तो न्यू वर्ल्ड का आर्कटिक क्या कहलाएगा? नी आर्कटिक। पैली आर्कटिक पुराना वाला आर्कटिक। फिर वैसे ही देखे इतना पार्ट क्या है, ट्रॉपिकल, तो ये न्यू वर्ल्ड का ट्रॉपिकल तो नियो ट्रॉपिकल, ये अफ्रीका का ट्रॉपिकल तो एफ्रो ट्रॉपिकल, ये एशिया वाला ट्रॉपिकल में इंडो मलयन तो इंडो मलयन नाम है, और ये ऑस्ट्रेलेशिया। तो इस प्रकार से आप देखोगे अलग अलग बायोजियोग्राफिक समानताओं के आधार पर दुनिया को अलग अलग रीजन में बांटा जाता है। तो कितने रियाम हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। तो ये सात रियाम्स में बांटते हुए आप देख सकते हो। चलिए अब देखिए एक्चुअली क्या है ना, ये जो रियाम्स भी हैं अलग अलग क्लासिफिकेशन में अलग अलग हो जाते हैं। दुनिया भर के बायोलॉजिस्ट आते हैं, अलग अलग क्लासिफिकेशन देते हैं। तो क्या हमें ये याद रखना है?
नहीं, हमें बस इतना याद रखना है कि इंडिया में दो रियाम आती है। कौन कौन सी? एक पैली आर्कटिक वाला पार्ट आती है जो हिमालयन रीजन आ जाता है। इंडिया का जो हिमालय वाला भाग है वो आप अगर देखोगे तो वो पैली आर्कटिक रियाम में आ जाता है, और जो नीचे का जो भाग रह जाता है दैट इज इंडो मलयन। तो आप कुछ रेगिस्तान से लेके ये जो हिमालयन पार्ट हैं ये चले जाते हैं किसमें? पैली आर्कटिक। और ये वाला जो भाग है ये किसमें है? इंडो मलयन रियाम। तो इंडिया में कितने रियाम हैं? दो रियाम हैं, यही आपको जानना है। इसके सिवा पांच मेजर बायोम, रादर कुछ लोगों का कहना है कि दुनिया में बस पांच मेजर बायोम है। अगेन कोई अलग अलग क्लासिफिकेशन अलग अलग कहानी सुनाती है। क्लासिफिकेशन एक कहती है कि दुनिया में पांच मेजर बायोम हैं। कौन कौन से? Aquatic, desert, forest, grassland, tundra. तो उनका कहना है कि भाई इंडिया में तो पांचों मेजर बायोम पाए जाते हैं। दूसरी क्लासिफिकेशन है वो कहती है कि बायोम्स दो प्रकार के हैं, एक्वेटिक बायोम है, टेरेस्ट्रियल बायोम है। एक्वेटिक बायोम को फर्दर आप तोड़ सकते हो सब बायोम्स में, fresh water, fresh water wetland type वाले, मरीन, कोरल, एस्चुरीज। टेरेस्ट्रियल में tundra, rain forest, savanna, taiga, temperate forest, temperate grassland, bugyal, alpine grassland, sorry bugyal, temperate grassland, alpine chaparral and desert. तो ऐसे दुनिया भर के टेरेस्ट्रियल बायोम्स हैं। अपने को क्या, अपने को तो बस यही है, भावनाओं को समझिए। ये भावनाओं यही कहना चाह रही हैं भावनाएं कि भाई इंडिया में बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी है। ये पूरी कहानी का मतलब यही है। तो हाँ भैया, इंडिया में दो रियाम भी है, पांच मेजर बायोम भी है। उसके बाद क्या किया गया है, तो बेसिकली इंडिया को पांच मेजर बायोम भी देखने मिलेगी। फिर इंडिया को बायोजियोग्राफिक जोन्स में भी आप बांट सकते हो। तो क्या है ये, अब ये क्या बोला, तो देखिए, तो किया क्या गया है, इंडिया को बायोडाइवर्सिटी के आधार पे कुछ बायोजियोग्राफिक जोन्स में बांटा गया है। तो ये कौन-कौन से जोन्स हैं, तो आप अगर देखेंगे, आप अगर देखेंगे तो 10 जोन्स में बांटते हुए आप इंडिया को देखोगे। एक है ट्रांस हिमालयाज, ट्रांस हिमालयाज, फिर हो जाता है हिमालयाज। ये आपको याद रखना है, क्यों? क्योंकि मेंस में आ चुका है। ट्रांस हिमालयाज, हिमालयाज, थार डेजर्ट, फिर आप देखो सेमी एरिड, सेमी एरिड, फिर देखो वेस्टर्न घाट, फिर आता है डेक्कन पेनिनसुला, फिर देखोगे गैंजेटिक प्लेन्स, फिर कोस्ट। तो ये जो कोस्ट वाला भाग है इतना, और यहाँ भी वैसे ही हल्का सा कोस्टल भाग है, तो कोस्ट हो जाता है आठ नंबर। और फिर आप देखो तो नॉर्थ ईस्ट पूरा एक सिंगल बायोजियोग्राफिक जोन में आता है और अंडमान निकोबार आइलैंड्स में जाता है, लक्षद्वीप नहीं जाता, याद रखिएगा लक्षद्वीप नहीं है, खाली अंडमान निकोबार है। तो इस प्रकार से इंडिया को बायोडाइवर्सिटी के आधार पर, बायोडाइवर्सिटी की सिमिलैरिटी पर दस बायोजियोग्राफिक जोन्स में बांटा जाता है। क्या ये बायोजियोग्राफिक जोन्स याद रखने हैं? हाँ याद रखने हैं, कोई डाउट नहीं है, बिल्कुल याद रखने हैं क्योंकि सवाल आ चुका है। चलिए, तो अगर बायोजियोग्राफिक रीजन देखें तो एरिया वाइज ये टेबल में मैंने दे दिया है। तो इसमें अगर आप देखें तो सबसे बड़ा एरिया किसका है, तो ये आप देखोगे तो डेक्कन पेनिनसुला सबसे बड़ा एरिया है, लगभग 42% ऑफ इंडिया। फिर आप देखो तो कौन सा आएगा, तो सेमी एरिड आएगा। सेमी एरिड लगभग 16% है, 16% से भी ज्यादा है। फिर गैंजेटिक प्लेन्स करीबन 11%। तो ये टॉप थ्री याद रखे तो अच्छा है, वैसे इतने डेप्थ में सवाल आना मुश्किल है। चलिए, तो इंडिया में अगर हम देखें तो दो रियाम है, पांच मेजर बायोम है, दस बायोजियोग्राफिक जोन है। अब क्या किया जाता है, इस बायोजियोग्राफिक जोन को बायोजियोग्राफिक प्रोविंसेस में फर्दर बांटा जाता है। मतलब क्या, मतलब जैसे मैंने कहा ट्रांस हिमालयाज एक बायोजियोग्राफिक जोन है ट्रांस हिमालय, तो ट्रांस हिमालय को हम फर्दर तोड़ देंगे, ये वो वाला लद्दाख वाला ट्रांस हिमालय, तिब्बतन प्लेटू वाला ट्रांस हिमालय, सिक्किम वाला ट्रांस हिमालय। तो ट्रांस हिमालय को तोड़ा हमने तीन फर्दर छोटे छोटे प्रोविंसेस में, अलग फर्दर तोड़ा तीन रीजन में, जिसको कहेंगे क्या, प्रोविंसेस। तो ट्रांस हिमालय के तीन बायोजियोग्राफिक प्रोविंसेस हैं, लद्दाख माउंटेन, तिब्बतन प्लेटू, हिमालय का सिक्किम वाला पार्ट। तो ये क्या है, बायोजियोग्राफिक प्रोविंस। वैसे ही हिमालयाज, हिमालयाज को हमने तोड़ा नॉर्थ वेस्ट हिमालयाज कुछ यहां पे, वेस्टर्न हिमालयाज कुछ यहां पे, फिर आप देखोगे तो कुछ सेंट्रल हिमालयाज, फिर आप देखोगे फाइनली ईस्टर्न हिमालयाज। तो इस प्रकार से नॉर्थ वेस्ट हिमालय, वेस्टर्न हिमालय, फिर से दिखा देता हूं मैं, तो हिमालयाज को भी हम तोड़ने तोड़ दिया इस प्रकार से, नॉर्थ वेस्ट हिमालय, फिर आप देखो तो western Himalaya, central Himalaya, and फिर यहां पे आप देखोगे तो हिमालयाज का ये ईस्टर्न हिमालयाज वाले पार्ट हुए। तो इस प्रकार से हिमालयाज को भी हमने तोड़ दिया है अलग अलग भागों में। तो ये क्या है, बायोजियोग्राफिक प्रोविंसेस हैं। तो बस ये टेबल याद रखिएगा, शंकर में दिया है, तो इसीलिए बाकी अंदर में क्या है आपको क्या याद रखना है, जब मैं आपको बायोस्फीयर रिजर्व दूंगा लिस्ट याद रखने के लिए, वो याद रखिएगा, रीजन वाइज याद रखिएगा कि कौन से हिमालयन बायोजियोग्राफिक वहां पे बायोस्फीयर रिजर्व कौन से हैं, tiger reserve, national parks, wildlife sanctuary. तो वही ज्ञान को इस्तेमाल करके यहाँ पे लाएंगे। अभी के लिए बस इतना जानिए, ट्रांस हिमालय जोन है, अंदर में क्या प्रोविंसेस याद होंगे आपको? नहीं होंगे, मेहनत मत कीजिएगा, याद नहीं होगा। बस बायोजियोग्राफिक जोन्स याद रखिए और उसके बायोस्फीयर रिजर्व्स याद रखिएगा, वहां पे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क याद रखिए, उसके अंदर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी याद रखिए। ये आपको ऑटोमेटिकली याद करना ही होगा और आने वाले दिनों में हो जाएगा। तो इसलिए ये बस आपको बताने के लिए दिया है मैंने, पर नहीं भी याद करेंगे चलेगा, क्योंकि वैसे तो ये कॉमन सेंस है, कुछ और है भी नहीं। चलिए फिर तीसरा बायोजियोग्राफिक जोन है डेजर्ट। डेजर्ट को बांटा जाता है दो भाग में, एक डेजर्ट का हिस्सा हो गया थार वाला और दूसरा डेजर्ट का हिस्सा हो गया कच्छ वाला। तो थार वाला डेजर्ट का हिस्सा, कच्छ वाला डेजर्ट का हिस्सा, तो दो प्रोविंसेस हो गए। फिर आता है सेमी एरिड। सेमी एरिड को अगेन दो भाग में बांट दिया, किसमें? एक हो गया पंजाब प्लेन्स, तो एक सेमी एरिड ये वाला जो चार नंबर का हिस्सा है, तो ये पंजाब हरियाणा रीजन हो गया, पंजाब हरियाणा वाला रीजन, तो दैट इज पंजाब प्लेन्स, तो ये एक हिस्सा हो गया, तो ये एक हिस्सा हो गया पंजाब हरियाणा प्लेन्स वाला रीजन, और दूसरा हो गया गुजरात राजस्थान, गुजरात राजपूताना जिसको लिखा है, तो गुजरात राजस्थान वाला रीजन भी इसी में चला गया। फिर आप देखें वेस्टर्न घाट्स, वेस्टर्न घाट्स को अगेन तोड़ा गया है, एक माउंटेन वाला रीजन, वेस्टर्न घाट्स का माउंटेन वाला रीजन, और एक हो जाता है केरला का मालाबार प्लेन्स। तो इस प्रकार से तोड़ा। डेक्कन पेनिनसुला सबसे बड़ा हिस्सा है, तो सेंट्रल हाईलैंड, छोटा नागपुर, अलग अलग हिस्सों में तोड़ दिया। ईस्टर्न हाईलैंड्स यानी ईस्टर्न घाट्स की बात हो रही है, सेंट्रल प्लेटू, यहाँ पे जो प्लेटू रीजन है विंध्या, सतपुड़ा, उन रीजन्स की बात हो रही है। फिर आप देखो तो साउथ वाले डेक्कन पेनिनसुला की बात हो रही है। याद रखना है, नहीं रखना है, नहीं याद होगा छोड़ दीजिए, खाली बायोजियोग्राफिक जोन्स याद रखिए, प्रोविंसेस याद नहीं होंगे। फिर सात number Gangetic plains, upper Gangetic, lower Gangetic, दो प्रकार से प्लेन तोड़ा गया है। तो आप ज्योग्राफी पढ़ोगे तो further upper Gangetic, middle Gangetic and lower Gangetic plains में हम तोड़ते हैं गंगा को। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हो। फिर आते हैं कोस्ट, तो वेस्ट कोस्ट यानी western part of coast, west coast, Eastern part of coast, east coast और लक्षद्वीप। लक्षद्वीप को भी कोस्ट वाले ही बायोजियोग्राफिक जोन में डाल दिया गया है। Finally north east India, north east India Brahmaputra valley और नॉर्थ ईस्ट हिल्स। तो ये असम वाला जो रीजन है ये प्लेन्स हो जाते हैं प्रॉपर, तो ये एक ब्रह्मपुत्र वैली में डाल दिया गया है। और जो नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स है, पूर्वांचल हिल्स हिमालयाज के, वो किसमें चले गए? नॉर्थ ईस्ट हिल्स में चले गए। आइलैंड्स में अंडमान और निकोबार, यही आपको याद रखना है। और देखिए इसमें कुछ है नहीं, टू बी फ्रैंक मैं नहीं समझता इसमें आपको कुछ ज्यादा दिमाग लगाना है। आपको क्या याद रखना है, बस और बस इंडिया के टेन बायोजियोग्राफिक जोन्स, यही याद रखिए। कौन से दो रियाम है इतना याद रखिए, आपका काम हो जाएगा। इससे ज्यादा नहीं याद रखना है आपको। प्रोविंसेस याद ना तो होंगे ना ही UPSC पूछती है। आपको क्या याद रखना है, फर्दर तोड़ना होगा तो आप biosphere reserve, national park, wildlife sanctuary याद करोगे। चलिए अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो दोस्तों scheduled animals of wildlife protection act. तो सबसे पहले शेड्यूल्ड एनिमल समझना है तो हमें wildlife protection act समझना है। तो wildlife protection act में छह लिस्ट की बात की गई है, सिक्स लिस्ट हैं। तो wildlife protection act 1972 में आई थी, इसमें छह लिस्ट दिए गए हैं। छह लिस्ट में से शेड्यूल वन टू शेड्यूल फोर कुछ है, शेड्यूल फाइव कुछ है और शेड्यूल सिक्स कुछ है। तो क्या है ये सब? शेड्यूल क्या हुआ, अलग अलग लिस्ट हैं। तो शेड्यूल वन टू शेड्यूल फोर, इनमें क्या है, कुछ जानवरों के नाम लिखे गए हैं। शेड्यूल वन एक लिस्ट है, entry number one, entry number two, entry number three, ऐसे करके जानवर के नाम लिखे हुए हैं। टाइगर, लायन, चीता करके ऐसे लिखा हुआ है। एंड बोला ये लिस्ट का नंबर वन, फिर एक शेड्यूल लिस्ट टू, उसमें भी लिखा है, चलो उसमें भी कुछ डाल दिया, नील गाय, ब्लैक बक, राइनो, ये सब जानवर डाल दिए। फिर वैसे ही तीसरा लिस्ट दिया तीन नंबर का, उसमें भी कुछ लिस्ट बना दिया। तो ये क्या है, शेड्यूल्ड लिस्ट है। तो wildlife protection act में अगर आप देखो तो शेड्यूल वन टू शेड्यूल फोर में जो भी जानवर की एंट्री की गई है, जो भी जानवरों का उसमें नाम लिखा गया है, वो जानवर उनके उनकी इलीगल हंटिंग यानी पोचिंग, शिकार नहीं कर सकते, उनका उनको स्मगल नहीं कर सकते, इंडिया से दूसरे देश नहीं ले जा सकते, दूसरे देश से उनको नहीं ला सकते, ना ही उनका कोई प्रोडक्ट। ऐसा नहीं कि टाइगर नहीं कर सकते तो टाइगर की खाल तो कर सकते हैं, नहीं वो नहीं है, टाइगर की खाल भी नहीं कर सकते। तो उनकी इलीगल ट्रेड अलाउड नहीं है जो भी इस लिस्ट में जानवर दिए गए हैं। फिर एक स्पेशल लिस्ट है शेड्यूल फाइव, ये है वर्मिन एनिमल्स का लिस्ट। फाइव को कैसे लिखते हैं रोमन में?
कुछ ऐसे लिखते हैं ना वी, तो वी से फाइव, वी से ही वर्मिन याद रखिएगा। तो शेड्यूल 5 में वर्मिन एनिमल है। वर्मिन एनिमल का क्या मतलब? ये इनकी समस्या है दुनिया में, इनको मारो, ये है वर्मिन। तो अब इन पर चर्चा करेंगे। और शेड्यूल 6 आप अगर देखें तो कुछ प्लांट्स हैं जो कि रेगुलेटेड हैं, प्रोहिबिटेड हैं या फिर रेगुलेटेड हैं। इन प्लांट्स की, इन प्लांट्स को यदि आपको लगाना है तो आपको परमिशन लेना पड़ेगा। इन प्लांट्स का कल्टीवेशन करना है तो आपको परमिशन लेना पड़ेगा, अदरवाइज प्रोहिबिटेड है बिना परमिशन लिए। तो आइए इन लिस्ट्स को एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहले शेड्यूल 1 एंड शेड्यूल 2 को देखते हैं। तो शेड्यूल 1 एंड शेड्यूल 2 का एक सेकंड पार्ट है। तो इन शेड्यूल में जो भी जानवर दिए गए हैं इनको हाईएस्ट लेवल ऑफ पेनल्टी है। इनको मारोगे तो सबसे कठोर से कठोर, कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। जैसे लायन टेल्ड मकाऊ, जैसे राइनो, जैसे टाइगर, जैसे great Indian bustard, Narcondam hornbill. तो ये सब क्या है? शेड्यूल 1 में इंक्लूडेड है। इनको मारोगे तो कठोर से कठोर, कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। शेड्यूल टू, शेड्यूल 2 में थोड़ा कम सजा, जैसे ढोल, जंगली कुत्ता, Bengal porcupine, king cobra, Himalayan brown bear, rhesus macaque. क्या होता है रीसस मकाऊ? रीसस मकाऊ नाम से लगता है एग्जॉटिक, क्या होगा? मकाऊ का मतलब होता है बंदर। रीसस मकाऊ यानी अपना जो देसी नहीं होता लाल मुंह वाला बंदर, दिल्ली में कहीं भी आपने देखा ही होगा, नॉर्थ इंडिया में हर जगह दिखता है लाल मुंह वाला बंदर, वही होता है रीसस मकाऊ। तो ये सब क्या है? शेड्यूल 2 है, इनको अगर मारोगे तो जेल जाओगे। चलो नेक्स्ट है शेड्यूल 3 एंड शेड्यूल 4। तो ये जो जानवर हैं इनको मारोगे तो मतलब ठीक है सजा मिलेगी, पर उतनी कड़क नहीं मिलेगी, उतने लंबे दिनों के लिए अंदर नहीं जाओगे। तो ये भी प्रोटेक्टेड है पर पेनल्टी बहुत लोअर है, हल्की फुल्की सजा मिलेगी यदि शेड्यूल 1 और शेड्यूल 2 से इनकी कंपैरिजन करें तो। तो यहां पे जो एनिमल्स लिस्टेड हैं जैसे हाइना, हॉग डियर, नील गाय, बार्किंग डियर, गोरल, अलग अलग प्रकार के डियर्स के ही वेरिएंट्स हैं डियर्स, और बहुत सारे जीव हैं। इसके सिवा शेड्यूल 4 में मंगूस आ जाते हैं, कुछ वल्चर आ जाते हैं, not all vulture, some vulture, कुछ वल्चर शेड्यूल 1 में भी हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन पाते हैं। तो देखिए आपको क्या जानवर याद रखना है? नहीं, आपको ओवरऑल ये याद रखना है कि यदि कोई जानवर शेड्यूल 1 में लिस्टेड है तो उसको हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन मिलेगी। तो UPSC ने जैसे पूछा है कई बार, tiger is covered under schedule 4, तो वो तो नहीं होगा, तो शेड्यूल 1 में ही होगा। तो देखिए एक है कि आप लिस्ट याद कीजिए, बहुत बड़ा है, शेड्यूल 1 में है, 2 में है, 3 में है, 4 में है, वो याद नहीं होगा। तो क्या याद कीजिए, कंसेप्ट कि यदि प्रोटेक्शन है तो शेड्यूल 1 में हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन है, तो हाईएस्ट प्रायोरिटी पे ही होगा टाइगर, एलिफेंट, तो सारे मेजर बड़े बड़े जानवर शेड्यूल 1 में कवर्ड है। चलिए, तो ये क्या है, शेड्यूल 3, शेड्यूल 4 में क्या है, पेनल्टी कम है, लीनियंट है। फिर आप देखो तो आता है शेड्यूल 5। शेड्यूल 5, शेड्यूल 5 अगर आप देखो तो इसमें इनको वर्मिन कहा जाता है, वर्मिन। तो ये हंट किए जाए जा सकते हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ 4 जानवर परमानेंटली शेड्यूल 5 में कवर होते हैं, माइस, रैट, कौवा और फ्लाइंग फॉक्स क्या है, fruit eating bat, fruit eating bat, Nipah वाला। तो माइस, चूहा, चुचुंदर, कौवा और फ्लाइंग फॉक्स, ये जानवर परमानेंटली शेड्यूल 5 में रहते हैं। तो इनको मारोगे तो क्या है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जानवरों की तो दुनिया में, देश में समस्या है, बीमारी फैला देते हैं और दुनिया भर की चीजें करते हैं, तो इनको मारना अलाउड है, they can be hunted. Clear है sir? We have cold desert also, we have cold desert also, cold desert also. देखिए cold desert definitely we do have cold desert, लेकिन उनको अलग बायोजियोग्राफिक जोन में कंसिडर नहीं किया गया है, तो इसीलिए उसमें इंक्लूडेड नहीं है। Biogeographic zone as a separate biogeographic zone में नहीं आता है। लेकिन हाँ, बायोस्फीयर रिजर्व जब पढ़ेंगे तो बहुत सारे पढ़ेंगे, तो उसमें आपको वो भी मिलेगा। ठीक है, Thar desert and Kutch, Thar desert and Kutch, ठीक ठीक ठीक, चलिए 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 चलिए। नहीं नहीं, cold desert is not included in that form, उसमें नहीं इंक्लूड किया है, बस थार डेजर्ट और कच्छ इंक्लूड किया जाता है उसमें। चलिए, क्योंकि वो क्या है, वो ट्रांस हिमालय वाले में इंक्लूड हो जाता है, जो लद्दाख का कोल्ड डेजर्ट वाला पार्ट है, एंड कुछ आप देखोगे तो अल्पाइन रीजन का है, तो वेस्टर्न हिमालयाज में बायोजियोग्राफिक जोन में कवर हो रहा है। चलिए वापस इस पे आते हैं। देखिए आपको लिस्ट देना है नहीं, आपको याद नहीं करना है, आपको जो मैं लिस्ट दूंगा क्लास में कराऊंगा वही इंपॉर्टेंट है, वही याद करनी है। तो चलिए, तो शेड्यूल 5 क्या है, ये वो जानवर हैं जो कि वर्मिन हैं, जिनकी हंटिंग अलाउड है। क्यों? क्योंकि इनका तो भैया आतंक है, फिर वो चाहे माइस हो, रैट हो, कॉमन क्रो हो, फ्लाइंग फॉक्स हो, इनको इंक्लूड किसमें किया जाता है, शेड्यूल 5 यानी वर्मिन में। चलिए, नेक्स्ट देखिए शेड्यूल सिक्स। शेड्यूल सिक्स क्या है? ये प्लांट्स हैं। क्या है? इनकी कल्टीवेशन, कलेक्शन, एक्सट्रैक्शन, ट्रेड, कुछ भी करो इस प्लांट से या उसके डेरिवेटिव। प्लांट का डेरिवेटिव क्या हुआ? उसकी कली हो गई, है ना, उसका स्टेम हो गया। तो डेरिवेटिव या प्लांट, उसकी कल्टीवेशन, कलेक्शन, एक्सट्रैक्शन, ट्रेड, कुछ भी करो तो वो क्या है? रेस्ट्रिक्टेड है। ये अलाउड है तभी जब आपको लाइसेंस मिलेगी, अदरवाइज नहीं अलाउड है। फॉर एग्जाम्पल ये देख रहे हैं आप रेड वांडा। रेड वांडा क्या है? तो ये एक प्रकार का ऑर्किड है। वैसे ही ब्लू वांदा, कुथ, पिचर प्लांट, ये सारे प्लांट्स हैं जो कि इसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो इनको कलेक्ट नहीं कर सकते और कल्टीवेट भी नहीं कर सकते। करना तभी होगा जब आपको परमिशन मिलेगी। तो ये पिछले साल जब UPSC ने पूछा था ये सवाल, तो शंकर ने क्या दिया है ना, कह दिया है कि दीज प्लांट्स आर प्रोहिबिटेड, है ना। तो इसलिए UPSC ने यही पूछा, स्टेटमेंट दे दिया these plants are prohibited under all circumstances. तो ये लाइन गलत है, शंकर ने गलत दे दी है। Actual wildlife protection act खोलोगे तो आपको यही लाइन मिलती है, cultivation, collection, extraction, trade are restricted and allowed for cultivation only after licence. तो इसीलिए शंकर पढ़ के बच्चों ने ये क्वेश्चन काफी रॉन्ग किया था पिछले साल। चलिए, तो क्या है ये प्लांट्स? ये प्लांट पिचर प्लांट इसका एग्जांपल हो गया, रेड वांडा जो कि ऑर्किड का प्रकार है। इन प्लांट्स की कल्टीवेशन, कलेक्शन अलाउड नहीं है। चलिए नेक्स्ट अगर आप देखें तो अच्छा मुझे बताइए, ओपियम, ओपियम का प्लांट होता है, अफीम का। अब तो आपने देखी ली होगी, वो सारी एक सीरीज आई थी, तो अफीम की खेती होती है। तो ओपियम, पॉपी, कैनबिस, गांजा, तो ये सारे जो प्लांट होते हैं, क्या ये wildlife protection act के शेड्यूल सिक्स में आते हैं? अंदाजा मारिए जल्दी से, दस सेकंड है आपके पास। क्या शेड्यूल सिक्स में कैनबिस, ओपियम, इन सब टाइप के जो प्लांट हैं नशे वाले आने चाहिए क्या? क्योंकि कोई भी तो नहीं लगा सकता, सही बात है, ओपियम कल्टीवेशन लाइसेंस मिलती है, है ना, तो कोई तो लगा नहीं सकता। तो क्या ये wildlife protection act में इंक्लूडेड है? देखिए कॉमन सेंस कहती है कि ये इंक्लूड होगी, कुछ wildlife protection act में ही, यहीं पे शेड्यूल सिक्स में रिस्ट्रिक्टेड होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। ओपियम पॉपी कल्टीवेशन प्रोहिबिटेड है under section eight of the NDPS Act, Narcotics Drugs and Psychotropic Substances Act. तो कंफ्यूज मत होइएगा, एक सवाल अच्छा सा बनाया जाया जा सकता है कि opium is included under schedule 6, तो कॉमन सेंस से आप लोग करेंगे yes it must be included under schedule 6 of the WPA, but in fact it is included under NDPS, Narcotics Drugs and Psychotropic Substances Act. चलिए अब चलते हैं अगले टॉपिक पे। तो देखिए वर्मिन वाली जो बात है ना, ये हमेशा न्यूज में रहती है। तो क्यों कभी भी किसी जानवर को वर्मिन डिक्लेयर कर दिया जाता है? आप लोगों ने सुना होगा बिहार गवर्नमेंट ने नील गाय को वर्मिन डिक्लेयर कर दिया, हिमाचल प्रदेश ने वो लाल मुंह वाले रीसस मकाऊ, लाल मुंह वाले बंदर को वर्मिन डिक्लेयर कर दिया। तो ये क्या हो रहा है? अभी तो मैंने बताया वर्मिन में बस 1 2 3 4 यही चार जीव हैं, तो ये कैसे वर्मिन हो जाते हैं? ये इसलिए वर्मिन हो जाते हैं क्योंकि wildlife protection act में एक सेक्शन 62 है। ये सेक्शन 62 क्या कहती है? स्टेट्स यदि चाहें तो, यदि स्टेट्स को लगता है कि कुछ जानवर स्टेट में ऐसे हैं जिनका आतंक हो गया है, है ना, खेत खा जाते हैं या फिर लोगों को मार रहे हैं, तो स्टेट्स यदि चाहें तो एक list of wild animals centre को भेज सकते हैं और रिक्वेस्ट कर सकते हैं सेंटर को कि मालिक इनको वर्मिन डिक्लेयर कर दो, है ना, वर्मिन डिक्लेयर कर दो और इनको सेलेक्टिवली मारना शुरू करो, सेलेक्टिव स्लॉटर अलाउ कर दो। तो ये किसमें है? सेक्शन 62 ऑफ WPA में है। तो याद रखिएगा शेड्यूल 1 मेंबर्स क्या है? बेस्ट प्रोटेक्टेड है। वाइल्ड बोर्स, नील गाय, रीसस मंकी अक्सर यही जीव हैं जिनको वर्मिन डिक्लेयर किया जाता है। तो वाइल्ड बोर, नील गाय, वाइल्ड बोर यानी जंगली सुअर, नील गाय तो आप जानते ही होंगे, सबकी फोटो में दिखाने वाला हूं आने वाले दिन में। रीसस मंकी देसी लाल मुंह वाला बंदर, तो अक्सर इनको वर्मिन डिक्लेयर करते हैं। पर ये किसमें इंक्लूडेड है? शेड्यूल 2 एंड शेड्यूल 3 मेंबर्स हैं। लेकिन यदि स्टेट गवर्नमेंट को लगे कि भाई ये जानवरों का आतंक है, तो क्या कर सकते हैं? इनको सेक्शन 62 के अंदर पावर इन्वोक करके वर्मिन डिक्लेयर करवाया जा सकता है और इनकी हंटिंग अलाउ कर सकते हैं। तो देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट का ये नोटिफिकेशन है, लैंग्वेज पढ़िए क्या लिखा है। Central government has declared wild pig listed at serial number 19 of the schedule 3 of the Wildlife Protection Act and it has been declared vermin And to be included in schedule 5 of the act for a period of 1 year. यानी शेड्यूल 3 का जानवर है लेकिन एक साल के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट इसे शेड्यूल 5 में इंक्लूड करवाती है एक साल के लिए, किसी पर्टिकुलर लोकेशन में, हर जगह देश में नहीं, किसी पर्टिकुलर लोकेशन में। From the date of issue of this notification, which is February 3, in exercise of the powers, ये पावर कहां से मिल रही है? Section 62 of the Wildlife Protection Act. क्या है सेक्शन 62? यही है सेक्शन 62। तो सेक्शन 62 के तहत स्टेट गवर्नमेंट क्या, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है? किसी भी जानवर को वर्मिन डिक्लेयर कर सकती है और टेम्परेरीली जितना भी टाइम पीरियड उसने एलोकेट कर दिया है उतने दिनों के लिए इसे शेड्यूल 5 में इंक्लूड करवा सकती है किसी पर्टिकुलर लोकेशन में, देश भर में नहीं, जहां पे वो वर्मिन है बस वहीं पे। ठीक है, अगर वर्मिन डिक्लेयर हो गया तो क्या मतलब? मतलब यह है लोकल्स को परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है, लोकल्स को परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है उस जानवर, लोकल्स को परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है उस जानवर को मारने के लिए। कल यानी मारना, किलिंग, कल, तो उस जानवर को मारने के लिए लोकल्स को परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है। एक बार वो जानवर, जानवर वर्मिन डिक्लेयर हो गया तो, लेकिन तब मार सकते हैं जब वो एग्रीकल्चरल लैंड में आ जाए। अगर वो जानवर बेचारा अपने जंगल में घूम रहा है, यानी किसी प्रोटेक्टेड एरिया में घूम रहा है, like national park, wildlife sanctuary, reserve forest, तो वहां पे यदि उसको जाके मारोगे तो वो अभी भी पनिशेबल है under the wildlife protection act. हाँ, खेत आ जाता है तो मार सकते हो, लेकिन जंगल में जाके नहीं मारोगे। तो ये सबको समझ आया? ये सबको समझ आया? कोई doubt wildlife protection act में? Can anyone kill vermin only और ओनली लाइसेंस बाय गवर्नमेंट? नहीं, अगर आपके खेत में आ जाता है तो आप मार सकते हो, आप मार सकते हो जब वो वर्मिन डिक्लेयर हो गया है, और उसमें ओपन सीजन कहते हैं हंटर्स तो। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, जानवर को आप मारते हो ना तो जानवर की जो डेड बॉडी है वो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी होती है, तो आप उसको कंज्यूम नहीं कर सकते, आप उसको रख नहीं सकते। मारने के बाद आपने कल भी किया है, आपके खेत में जानवर आया है, मारोगे तो डेड बॉडी गवर्नमेंट को लौटानी होगी। ऐसा नहीं कि आप मार के उसका खाल निकाल लो, बाकी चीज पार्ट्स निकाल के उपयोग करने लगो, तो वो सब नहीं कर सकते।
गडरोज क्या होता है? गडरोज किसको कहते हैं? ठीक है ठीक है ठीक है, तो बस आज की क्लास फिर, तो आज की क्लास यहीं पर रोकते हैं फिर, ठीक है। तो गडरोज मुझे जरूर बताइएगा क्या होता है, गडरोज को भी मारते हैं, I would like to know ये है क्या। चलिए तो आज की क्लास यहीं पर रोकते हैं एंड सिंपल टॉपिक है, तो ये मैंने आपको समरी शीट दे दी है पूरी, शेड्यूल्ड एनिमल्स जो भी पढ़ाया है इसमें इंक्लूडेड है, तो ये आपके पास रहेगा। तो आप ये क्या कर दीजिएगा, PDF में ये जब नोट्स में पढ़ेंगे तो बस ये समरी शीट से रेफर कीजिएगा, सब कुछ याद आ जाएगा। वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें। Pathfinder Test Series भी चल रही है मंडे टू सैटरडे, हर दिन अलग अलग टॉपिक्स पर टेस्ट है। KC10 कोड का इस्तेमाल करें और इसमें एनरोल जरूर करें। इसके सिवा दोस्तों जब भी आए Unacademy use code KC10, क्योंकि इससे सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलता, आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी। बस Subscription लेने के बाद मुझे संपर्क करें एंड उसके बाद आपकी कैसी स्ट्रैटेजी बननी है वो सब कुछ मैं ध्यान रखूंगा। Thank you so much for joining and have a great day.